अगला प्रश्न है, रक्त समूह का खोज उन्नीस सौ ईस्वी में किसने किया था? तो जो ब्लड ग्रुप्स होते हैं वो जनरली चार प्रकार के होते हैं और इन ब्लड ग्रुप्स का जो डिस्कवरर है वो कौन है? तो कार्ल लैंडस्टीनर है। कब किया था? उन्नीस सौ ईस्वी में किया था। ब्लड ग्रुप कितने प्रकार के? चार प्रकार के। कौन कौन से? ए, बी, ए बी और ओ। ये चार प्रकार के ब्लड ग्रुप्स होते हैं जिनका खोज उन्नीस सौ ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। नेक्स्ट है, रक्त परिवहन का खोज किसने किया था, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन का खोज किसने किया? तो ब्लड सर्कुलेशन का खोज किया था विलियम हार्वे ने। अगला है, मनुष्य में कितने प्रकार के ब्लड ग्रुप्स पाए जाते हैं? तो मैंने जस्ट बताया चार प्रकार के ब्लड ग्रुप्स पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन कौन से होते हैं? पहला ए, दूसरा बी, तीसरा ए बी, चौथा ओ। रक्त में कितने प्रकार के एंटीजन पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा रक्त में दो प्रकार के एंटीजन पाए जाते हैं, एक एंटीजन ए और दूसरा एंटीजन बी। नेक्स्ट है, सर्वदाता रक्त समूह कौन होता है? तो देखिए यूनिवर्सल डोनर यानी कि वैसा ब्लड ग्रुप जो किसी को भी दिया जा सकता है, तो उस वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा ओ। ओ ब्लड ग्रुप जो है वह किसी को भी दिया जा सकता है, ठीक है, इसीलिए ओ ब्लड ग्रुप को क्या कहा जाता है? यूनिवर्सल डोनर यानी कि सर्वदाता कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है, यानी कि यूनिवर्सल रिसेप्टर ब्लड ग्रुप कौन सा है? तो याद रखिएगा यूनिवर्सल रिसेप्टर ब्लड ग्रुप की अगर बात करेगा तो ए बी हो जाएगा, यानी इसका आंसर हो जाएगा option number C. A B blood group जो है वह क्या है, किसी भी प्रकार के ब्लड ग्रुप को ले सकता है। इसको ए बी या फिर ए बी या ओ किसी प्रकार के ब्लड ग्रुप को दिया जा सकता है जिसका blood group A B positive A B है, ठीक है। नेक्स्ट है, शरीर के अंदर किसकी उपस्थिति में रक्त नहीं जमता? तो मैंने जस्ट बताया था हिपेरिन जो होता है उसके वजह से क्या होता है, शरीर में रक्त नहीं जमता है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और रक्त किसके कारण जमता है? तो रक्त पट्टिकाणु या फिर फाइब्रिनोजन भी रक्त को जमाने में मदद करता है। अगला है, रक्त की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो रक्त की कमी से होती है एनीमिया, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैसी पेशी जो हमारी इच्छा के विरुद्ध कार्य करती है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए इच्छा के विरुद्ध कार्य करना, ये जो कोशिका होता है या पेशी होता है इसको बोलते हैं अरेखित पेशी। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी अनैच्छिक कार्यों का जो संपादन करता है उसे हम क्या कहते हैं, अरेखित पेशी कहते हैं। जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसी पेशियाँ हैं, जैसे गर्भाशय की बात कर लें, ठीक है, या पाचन अंगों की बात कर लें, तो ये सारे क्या है, इच्छा के अधीन नहीं है, ये अपने अनुसार कार्य करता है। तो ये जो पेशियाँ बनी होती है यह किसकी, अरेखित पेशियों की बनी होती है। अगला है गर्भाशय में किस प्रकार की पेशी पाई जाती है? तो मैंने अभी तुरंत अब एग्जाम्पल देके बताया था, गर्भाशय में अरेखित पेशी पाई जाती है, बी करेक्ट होगा। हृदय में किस प्रकार की पेशी पाई जाती है? तो नाम से ही स्पष्ट है, हृदय पेशी। देखिए पेशी तीन प्रकार का होता है, एक तो रेखित, एक अरेखित और तीसरा हृदय पेशी। रेखित पेशी वैसी पेशी होती है जो हमारी इच्छा के अनुसार कार्य करता है, जैसे हम अपने इच्छा के अनुसार हाथ पैर को हिला पाते हैं, तो ये रेखित पेशी इनमें पाई जाती है। और जिस पर हमारा नियंत्रण नहीं होता है उसे अरेखित पेशी बोलते हैं। और हृदय किस प्रकार की पेशी से? तो हृदय पेशी से बना होता है। सी करेक्ट होगा इसका आंसर। अगला है हमारे शरीर में उद्दीपनों का आदान प्रदान कौन कराता है? तो देखिए उद्दीपन यानी कि डिफरेंट टाइप के सूचनाओं की अगर हम बात कर रहे हैं, जो उद्दीपन मिलता है उसका जो स्थानांतरण कराता है, आदान प्रदान कराता है, वह तंत्रिका तंत्र कराता है। डी करेक्ट आंसर होगा, नर्वस सेल, नर्वस सिस्टम। अगला है तंत्रिका तंत्र के संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई किसे कहते हैं? तो इसका आंसर तंत्रिका कोशिका और न्यूरॉन दोनों होंगे। हिंदी में तंत्रिका कोशिका, इंग्लिश में न्यूरॉन। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तंत्रिका तंत्र की जो इकाई होती है वह न्यूरॉन होती है। दो तंत्रिकाओं के मध्य रिक्त स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है सिनेप्स या फिर सिनेप्टिक दरार। इसका भी आंसर डी हो जाएगा। दो तंत्रिकाओं के बीच जो स्पेस होता है उसे क्या कहा जाता है? सिनेप्स या फिर सिनेप्टिक दरार। नेक्स्ट है तंत्रिका तंत्र में तारे जैसी संरचना को क्या कहा जाता है? तो तंत्रिका तंत्र में तारे जैसी संरचना को क्या कहते हैं? साइटॉन कहा जाता है। ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है निम्न में कौन संयोजी ऊतक है? तो संयोजी ऊतक की बात करें तो तीनों ही संयोजी ऊतक है, रक्त, लसिका और अस्थि। तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा सेकंड चैप्टर टिश्यू कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे थर्ड चैप्टर टेक्सोनॉमी के बारे में, वर्गीकरण के बारे में। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ पाएँ। सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइबर गेन होंगे और व्यूज़ ज़्यादा आते हैं तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है ताकि आगे हम आप लोगों के लिए प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। शेयर कर दीजिएगा वीडियो को सभी जगह। धन्यवाद।